कि आपकी स्किन घर पे बहुत हद तक टाइट हो जाए और पूरे चेहरे पे आप जितनी लगानी है। और हम चाहते हैं कि जी लाइपोलिटिक इंजेक्शंस के लिए आप भी विनर हो सकेंगे, लाइपोलिटिक इंजेक्शंस जीत सकेंगे। अस्सलाम जी, मैं हूं doctor Khurram Mushir, consultant dermatologist and cosmetologist, और मैंने अपना MBBS किया है from Dow medical university Karachi से और डी डर्म और MS in dermatology from University of Wales Cardiff UK से, बरतानिया से। और आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए इसको हम ज़रूर क्लियर करते हैं कि आपको पता हो कि हम आपको बड़ी ऑथेंटिक चीज़ बताएंगे। अच्छा, जैसे कि आपने बहुत ज़्यादा Whitening Injection को बहुत पजीराई दी थी, बहुत पॉपुलर किया था, उस तरह से हम लाइपोलिटिक को भी उसी लेवल पे ले जाना चाहते हैं। और हम चाहते हैं कि जी लाइपोलिटिक इंजेक्शंस के लिए आप जितना ज़्यादा अपना जो आप देख रहे हैं, अपने जितने लोगों में आप वीडियोस को कम अज़ कम जितने से ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करेंगे, आप भी विनर हो सकेंगे, लाइपोलिटिक इंजेक्शंस जीत सकेंगे। और होगा क्या कि उसके साथ साथ आपके अंदर बहुत ज़्यादा एक चेंजेस आएंगी। अच्छा, होता क्या है कि देखिए लाइपोलिटिक की क्यों ज़रूरत महसूस होती है, बहुत सारे लोग एक्सरसाइज करते हैं, ठीक है, मगर फिर भी लगता है कि जी वैसे तो वज़न कम हो गया मगर ये डबल चिन हो रही है, ठीक है। कोई कहता है कि जी मेरे बाजू लटक रहे हैं, कोई कहता है कि मेरा बेली फैट बहुत ज़्यादा है, कोई कहता है मेरे हम्प बहुत ज़्यादा है, तो आप वहाँ पे लगा के और उस एरिया को कंट्रोल करा सकते हैं, ठीक है, चेहरा भी पतला हो जाएगा, ठीक है, तो बड़ा फ़र्क पड़ेगा। अच्छा जी, ये तो बड़ी इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट हो गई। अच्छा, आज का टॉपिक हमारा है कि जी आपकी लटकी हुई, ढलकी हुई, डल स्किन हो जाती है, यंग एज भी है, ठीक है, फिर भी क्या हो रहा है कि जी आपकी स्किन लटकती चली जा रही है, आप लोग बड़े परेशान हो जाते हैं, भाई उम्र भी नहीं है, चलें या उम्र भी हो गई है तो प्लास्टिक सर्जरी तो हर एक के बस में नहीं होता ना, बहुत एक्सपेंसिव होती है, बेइंतहा महंगा है, ठीक है। बोटॉक्स फिलर्स बेहतरीन सोल्यूशन है मगर वो भी बहुत महंगे हैं। और एक दफ़ा ये आप बात आपको पता ही होगी, अगर नहीं पता तो मैं आपको दोबारा बता दूं कि जी बोटॉक्स या फिलर्स आपने एक दफ़ा कराए तो आपको हमेशा सिक्स मंथ्स में, एट मंथ्स में, कभी कभी फोर मंथ्स में रिपीट कराना पड़ते हैं, फिर फॉर एवर ही होता है। फिर आपका जैसे जैसे टाइम गुजरता है तो आपको डोज उसकी इंक्रीज़ करनी पड़ती है। कोई बुराई नहीं है, कोई ख़राबी नहीं है, अपने शौक़ की बात है, मगर अगर आप एक्सपेंसेस बेयर कर सकते हैं, क्योंकि बोटॉक्स का एक सेशन कम अज़ कम पच्चीस हज़ार रुपये का होता है, फिर आपको साथ में क्रीम्स भी देते हैं, विटामिन्स भी हैं, तो वो डॉक्टर की फ़ी वगैरह मिला के काफ़ी एक्सपेंसिव हो जाता है, ठीक है। तो वो बड़ा एक मुश्किल काम हो जाएगा। तो आप क्या करें कि जी एक तो खाने में हम आपको बताते रहते हैं, एक विटामिन भी बताऊंगा जो आप अलग से मंगा सकते हैं और बहुत सिंपल है, आपकी स्किन टाइटनिंग में काम आएगा। मगर पहले क्या लगाएं कि आपकी स्किन घर पे बहुत हद तक टाइट हो जाए। अच्छा, एक और भी वजह होती है, आपकी ग़िज़ा अच्छी नहीं है, ठीक है, आप सोचते बहुत ज़्यादा हैं, एक्नी हुई है तो हमने स्किन दबा ली है, दबा दबा के लटका ली है, ठीक है, या क्रैश डाइटिंग की है, उससे भी फ़र्क पड़ता है। तो अब बड़ी सिंपल चीज़ें मैं आपको दे रहा हूँ कि जी आप घर में ख़ुद बनाएंगे और लगाएंगे, आप देखें कितनी स्किन आपकी ज़बरदस्त टाइट होगी। अच्छा, आपको क्या करना है, आधा ग्लास, ठीक है। अब ये मत सोचिएगा मैं बड़ा परेशान कमेंट पढ़ के जी कौन सा ग्लास, नॉर्मल ग्लास जो पानी का होता है, आधा ग्लास लेंगे गन्ने का रस, ठीक है। अगर गन्ने का रस बहुत आराम से मिल जाता है, अगर आपके घर में अवेलेबल नहीं है, आपको नहीं मिल सकता है, तो आप क्या करेंगे जी, आधा ग्लास लेंगे पानी, उसमें दो चमचे आप डालेंगे एप्पल सिडर विनेगर, ठीक है, यानी सेब का सिरका, ठीक है। गन्ने का रस आधा ग्लास या आधा ग्लास एप्पल सिडर विनेगर, ठीक है। उसके लिए उस ये तो आपने मौजूद हो गया। अच्छा, उसी ग्लास में, अब ये ग्लास पानी पीने के काम नहीं आएगा, अब आपको ये कॉस्मेटिक के लिए, क्रीम बनाने के लिए इसको आप अलग से डेडिकेट कर देंगे, ठीक है। उसके अंदर आप डालेंगे जी चार चमचे कॉलेज, चार टेबल स्पून भर के कोलेजन इलास्टिन लोशन। ये Karachi से कश्मीर तक पूरी दुनिया में हर जगह अवेलेबल है। एक बहुत मशहूर कंपनी है, नाम मैं नहीं ले सकता हूँ, इतनी बड़ी बॉटल आती है, शायद छः सौ रुपये की होती है, और इतना बड़ा वो कोलेजन इलास्टिन लोशन होता है, ठीक है, और वो पूरे साल चलता है। आपको चार से पाँच टेबल स्पून इसके अंदर डालने हैं कोलेजन इलास्टिन लोशन, ठीक है। उसके साथ करेंगे जी चार चमचे, चार टेबल स्पून पाउडर्ड मिल्क। एक तो दूध होता है, ठीक है, एक होता है पाउडर्ड मिल्क, ठीक है, कोई सी भी कंपनी का जो खुश्क दूध होता है वो आप डालेंगे इसके अंदर, ठीक है। और उसके साथ ऐड करेंगे एक से दो, तीन से चार स्ट्रैंड्स, यानी जो डंडे होते हैं ज़ाफ़रान वाले, ठीक है, वो डालिएगा। दो चमचे डालेंगे आप स्वीट आमंड ऑयल, ठीक है, मीठे बादाम का तेल या एक्स्ट्रा वर्जिन नारियल का तेल, ठीक है। अब आप ये बड़े परेशान होंगे, बहुत सारे लोग बड़े परेशान होते हैं कि जी एक्स्ट्रा वर्जिन तो ऑलिव ऑयल होता है, जी नारियल का तेल भी एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल होता है, ठीक है। आप डालेंगे दो चमचे, ठीक है। आपने, मैं फिर से बताता हूँ और फिर एंड में क्या ऐड करना है वो बताता हूँ, ठीक है। आपने क्या किया, आधा ग्लास गन्ने का रस, ठीक है, आधा ग्लास गन्ने का रस अगर नहीं है आपके पास तो आप क्या करेंगे जी, स्किन टाइटनिंग, लटकी हुई स्किन को, खड्डे वाली स्किन को बेहतर करने के लिए आधा ग्लास पानी, ठीक है, उसमें डालेंगे दो टेबल स्पून सेब का सिरका, ठीक है। उसके साथ डालेंगे चार table spoon collagen elastin lotion, ठीक है। उसके साथ ऐड करेंगे चार चमचे पाउडर्ड मिल्क, यानी दूध, खुश्क दूध, ठीक है। उसके साथ ऐड करेंगे तीन से चार स्ट्रैंड्स ज़ाफ़रान, ठीक है। उसके साथ डालेंगे दो से तीन टीस्पून टेबल स्पून ही टीस्पून एक्स्ट्रा वर्जिन नारियल का तेल यानी कोकोनट ऑयल या स्वीट आमंड ऑयल, ठीक है, और उनके साथ ऐड करिए, तमाम मिक्सचर बन गया। उसके साथ डालेंगे तीन टेबल स्पून हीप्ड सूजी, जिसका हलवा भी आप खाते हैं, सूजी, ठीक है, वो आप डालेंगे, ठीक है। और इन तमाम चीज़ों को ब्लेंडर में ब्लेंड कीजिएगा। क्रीम बड़ी ज़बरदस्ती तैयार है। अच्छा, ये जल्दी ख़राब हो जाएगी, तो उसका क्या तरीका मैं आपको बताता हूँ। आपने ये मिक्सचर बनाया, ठीक है, और अच्छी तरह से इसको बना के आपने एक बोल में, एक प्याले में भर लिया, मिट्टी का प्याला जिसमें खीर होती है बड़ा वाला, अगर वो हो जाए तो क्या बात है, ठीक है। वो लेके आप इसे अच्छी तरह मिक्सचर को अच्छी तरह से एयर टाइट बना के रख लें, ठीक है। और पूरे चेहरे पे आप जितनी लगानी है उतनी, ये नहीं कि हाथों से उंगलियों से डालेंगे तो फफूंदी लग जाएगी, फंगस लगेगा, वो कभी नहीं कीजिएगा। तो आप क्या करें, चमचे से निकाला, जितनी क्रीम लगानी है, कम है तो और निकाल ली और उसको दोबारा एयर टाइट किया। आपने निकाल के उसको अच्छी तरह से हाथ से मैश किया प्लेट में। मैश करने के बाद एक ब्रश जो होता है, जिससे आप ख़ास तौर पे जब सैलून में ख़वातीन को पता होगा, मर्दों को पता होता है, सैलून में जाते हैं तो वो आपका जो स्किन पॉलिश करती हैं, ठीक है, सैलून वाली, तो वो आप स्किन पॉलिश नहीं करेंगे, आप उस ब्रश से ना स्ट्रोक्स लगाएंगे सर्कुलर, ठीक है, एंटी सर्कुलर, क्लॉकवाइज आंखों के एंटी क्लॉकवाइज गर्दन। अच्छा, हम हम जब भी बात करते हैं पूरा चेहरा, आपकी स्किन, क्योंकि लटकना की इब्तिदा होती है। ये देखिए बहुत सारे लोगों का चेहरा बिल्कुल मेजॉरिटी जो होता है, लड़कियां लड़के बिल्कुल चेहरा सही होता है, गर्दन पे लाइनें आना शुरू होती हैं, गर्दन लटकती है, उसको कहते हैं गीज स्किन, मुर्गाबी वाली, जैसे मुर्गाबी की तरह स्किन हो जाती है, चेहरा तो सही है, गर्दन से आप बहुत बुरा इफेक्ट आता है। तो आप ये लगाना शुरू करना है ब्रश से, सर्कुलर मोशन और एंटी, मतलब जो पूरा एंटी सर्कुलर भी, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, और पूरी गर्दन पे लगाएंगे। लगा के आप इसको अच्छी तरह से, अच्छा ये उस तरह से नहीं है, वो वाली क्रीम नहीं है जो आप लगा के बाहर भी जा सकते हैं, मेकअप भी कर सकती हैं, किचन भी जा सकती हैं रात को, नहीं, ये आपको रोज़ाना लगानी है for forty minutes to one hour, यानी चालीस मिनट से लेकर एक घंटे तक लगा रहने दें, ठीक है। और इसके बाद आप इस दौरान अपना आप आराम कर रही हैं या आप आराम कर रहे हैं, ठीक है, या आप किचन का काम कर रहे हैं, सफाई कर रहे हैं, पसीना आ रहा है, मिट्टी लग रही है, कोई इशू नहीं है, ठीक है, ये लगा रहने दें। और उसके बाद क्या करना है आपको, बेसन, थोड़ा सा बेसन लीजिएगा, बिल्कुल तकरीबन एक चमचा, ठीक है, उसको आप पानी में डिज़ोल्व करें और उससे आप चेहरे की सफाई करें। थोड़ा येलो टिंज तो आएगा, फिर आप देखिएगा इतनी जल्दी आपका नेचुरली स्किन टाइट होना शुरू होगी। और सबसे बड़ी बात ये कि वो जो आपका बोटॉक्स फिलर, देखिए बोटॉक्स फिलर, प्लास्टिक सर्जरी, उसका कोई नेमुल बदल नहीं है। वो बहुत एडवांस ट्रीटमेंट है, मगर एक तो उसका ख़र्चा, फिर उसकी मेंटेनेंस हर एक के लिए पॉसिबल नहीं होती। तो हम आपको एक ऐसी रेमेडी बताएंगे, आप ये यूज़ करें। और सेकंड इसकी ब्यूटी ये कि यंग एज में कभी भी बोटॉक्स फिलर नहीं कराना चाहिए या प्लास्टिक सर्जरी नहीं कराना चाहिए, ठीक है। तो आप यंग एज में यूज़ कर सकते हैं, ओल्ड एज में यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपको कोई बीमारी हो गई है, एक्नी के निशान रहे हैं, ठीक है, या आपने कोई ख़राब चार क्रीमें मिला के लगा ली हैं, या फिर आपकी क्रैश डाइटिंग हुई है जिसकी वजह से आपके अंदर कमज़ोरी हुई है, तो ये तो आपको बड़ा रिजल्ट देगा। मगर देखिए ये तो एक बहुत बड़ा हिस्सा हो गया और आप ये यूज़ करते रहेंगे, बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। मगर अगर आप साथ में एक एक टैबलेट पिक वाइट भी खाएं, देखिए पिक वाइट के अंदर क्या है, फ्रेंच मेरी टाइम एक्सट्रैक्ट, ठीक है, और कोलेजन इन्हांसर, ठीक है, ये आपकी स्किन और बाल और आपके नाखून और आपकी तमाम बॉडी का जो बाहर शेल है, ठीक है, ये छिलका नहीं है, मगर ये शेल तो है मगर छिलका नहीं, ये बना है कोलेजन से, प्रोटीन से। तो अगर आप ये यूज़ करेंगे तो आपकी स्किन बहुत टाइट होगी, बहुत दिलकश होगी और आपका रंग जो सैगी सैगी हो रहा है, ठीक है, जो फीका फीका हो रहा है, वो भी गुलाबी सफ़ेद होगा। बहुत ख्याल रखिएगा, नई वीडियो के साथ जल्दी मिलते हैं। टेक केयर, खुदा हाफिज़।